आज हम बनाने जा रहे हैं कोठल का सब्जी तो कोठल का सब्जी बनाने से पहले बहुत जन थोड़ा घबरा जाते हैं हम नहीं में आपको देखना को मिलेग तो चलिए हम देखने को मिलेगा। कोठल काटने से पहले नीचे एक नीच प्यपर नाई तो ऐसा पनी विछा लेने का ऐसा लादी के ऊपर और एक बर्तन में पानी लेना है तो हमने पानी ले लिया है और इसमें हम आधा चमस तेल डाल दिया है पानी के अंदर और हम डाल देते हैं एह हल्दी हमने आधा टेबल चमस पे भी कौम लिया है चुटकी भर्षे थोड़ा ज्यादा यह हम पानी में डाल देते हैं यह डालने से आप जब कठल काटके जब इसके अंदर आप डालोगे तो यह अंदर जो सफेद वाला जो निकालता है कठल का ओ इ थे जो काटने बाला है तो इसके अंदर हम पहले थोडा सा हातों में यह टेल लेके इसा तेल लगा लिएते हैं यह और दोद जैशा वो फ्रहो एसके अंदर लासा ब सबलें यह दो नकला घेगा؟ लेमन ब सकते हैं लेमन को सबतीत निकलों. पिर आपस हम जब काटेंगे चाइशा ये काटने से फिर भी निकलता है देखिए एस फ़स्ट फ़स्ट थोड़ा थोड़ा निकलता है तो उसी मैं अईशा लिम्बू लगा देने का इसी तरह तो ये लगाने से इसके अंदर रहेगा बाहर ही नहीं निकलेगा और काटने भी भी हमको आसानी होएगा तो इसे हम लोग काठाल बोलते हैं हिंदी में कठाल बोलते हैं और माराथी में तो बोलते हैं फानस इंगलीस में तो आप लोग जानते ही हो जैक फुरूट बोलते हैं तो चलिया कैसा काटते हैं देख लेते हैं कोई-कोई यह काटने का डर से इसका स जाड़ा करके निकलना है तो आप चूरी से भी कट सकते हो इसके अंदर बाहर वाला एक पूरा निकल दिया है पीच में से एक चीरा लगाते हैं सफेत कलर रहतकी है सबहर दोकुरा निकलना है दोकिक यतना इसके लिए हाट और को और भी कोपुए दोकिर के गडीी सब्सेटना है तो आभी अप पीस काटिंग कर रहा है यह देखिए अपको जैसा बड़ा चाहिए वह इसाब से रखिए यह देखिए एक भी निकला नहीं है और एकदम पीस अच्छे से कट गया है यह अब हम पानी के अंदर डाल देते हैं तो यह ताला नहीं पड़ेगा हम तो बताया है प काटने में कोई डिफिकंट नहीं है एक बार आप देख लिजिए ऑच्छे से तो आप घर में हमेशा कट सब्बेजित Estates कवा दिएटे हैं लेकिन समझा हमको बाद में सब्साřि बनाना है तो पहले से काटिग करकर कूँ रखना है घर में भी कट सकते हो आप ऐसा आइडि में इसको बोलते है ये चोड तो ये चोड का सब्जी बोलते है इसको ये बहुत ही अच्छा बनता है अब लोग घर में ज़रूर एक बाद ट्राइ किजेगा इसा काटिंग करके तो चलिए हम पूरा इसा काटिंग करके ले लेते हैं